हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि MP board, UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board जैसे बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ रहे हैं हमारा पार्ट तेरह, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है प्रकाश। और आज हम इस चैप्टर के तीन टॉपिक देखने वाले हैं। छोटे छोटे से टॉपिक हैं लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। तो हमारे टॉपिक कौन कौन से होने वाले हैं? पहला टॉपिक होगा नियमित तथा विसरित परावर्तन। दूसरा टॉपिक है परावर्तित प्रकाश को पुनः परावर्तित किया जा सकता है। और तीसरा टॉपिक है हमारा बहु प्रतिबिंब। ठीक है, तो ये तीन टॉपिक आज हम करने वाले हैं। तो भाई टॉपिक तो हमारे तीन है, लेकिन ऐसा मत समझना कि टॉपिक काफी ज्यादा बड़ा होगा, बहुत ज्यादा लेंथी होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम इसे काफी शॉर्ट वे में बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे और समझ भी लेंगे। तो चलो भाई फटाफट से हम वीडियो को करते हैं शुरू। लेकिन उससे पहले आपको करना क्या है, आपको एक छोटा सा काम करना है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना है और साथ ही अपने सभी दोस्तों, सभी क्लासमेट्स के साथ शेयर भी कर देना है। मैं चलती हूँ टॉपिक की तरफ। ठीक है, अब देखो सबसे पहले हम एक क्रियाकलाप देखते हैं। क्रियाकलाप के द्वारा हम समझेंगे कि नियमित तथा विसरित परावर्तन क्या होता है, यानी कि रेगुलर और जो डिफ्यूज reflection होते हैं वो क्या होते हैं। तो देखो हमारी ये चौथी क्रियाकलाप है, इसमें देखिए कल्पना कीजिए कि चित्र में दर्शाए अनुसार किसी अनियमित पृष्ठ पर समानांतर किरणें आपतित होती हैं। याद रखिए पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर परावर्तन के नियम मान्य हैं। विभिन्न बिंदुओं पर परावर्तित किरणों की रचना करने के लिए इन नियमों का उपयोग कीजिए। क्या ये परावर्तित किरणें एक दूसरे के समांतर हैं? आप पाएंगे कि ये किरणें भिन्न-भिन्न दिशाओं में परावर्तित हो रही हैं। अब देखो यहाँ पर हमें दो तरह के पृष्ठ एक तरह का पृष्ठ दिया हुआ है। कौन सा पृष्ठ? अनियमित पृष्ठ दिए गए हैं। और जब हम देखते हैं कि अनियमित पृष्ठ पर क्या हो रही है, देखिए ये, ये जो पृष्ठ दिख रहा है ना, ये सीधा प्लेन नहीं है, है ना। अगर वो बिल्कुल ऐसा प्लेन होता तो हम इसे नियमित पृष्ठ कहते, रेगुलर प्लेन कहते। लेकिन ये जो इस, इस टाइप का ऐसा ऊबड़ खाबड़ सा दिखाई दे रहा है, ये क्या है? ये अनियमित पृष्ठ है, मतलब कि इर्रेगुलर प्लेन है। और जब इस तरह के प्लेन पे, इस तरह के पृष्ठ पे क्या होता है, जब कोई प्रकाश की किरण आपतित होती है, जैसा कि आपको पिक्चर एक पे दिखाई दे रहा है, तो क्या होगा, इसका परावर्तन होगा। और जब इसका परावर्तन होगा ना, तो इसका परावर्तन आपको किस प्रकार का दिखेगा, कुछ इस तरह से दिखेगा कि एक किरण इस तरफ, एक किरण इस तरफ, एक इधर, एक इधर जा रही है, एक ऐसे जा रही है और एक इधर जा रही है, मतलब कि यहाँ पर आपको अनियमित परावर्तन देखने को मिलेगा। ठीक है, ये नियमित नहीं है। अगर नियमित होता तो ये सारी जैसी समांतर हैं ऐसे ही समांतर रूप से क्या हो जाती, परावर्तित हो जाती और ये नियमित परावर्तन हो जाता। ठीक है, तो क्लियर है, यहाँ तक समझ आ गया आपको। चलो आगे देखें। जब सभी समांतर किरणें किसी खुरदुरे या अनियमित पृष्ठ से परावर्तित होने के पश्चात समांतर नहीं होती है तो ऐसे परावर्तन को हम कौन सा परावर्तन कहते हैं? इसको हम विसरित परावर्तन कहते हैं। कौन सा परावर्तन कहेंगे भाई? विसरित परावर्तन कहेंगे। ठीक है, विसरित परावर्तन में भी परावर्तन के नियमों का सफलतापूर्वक पालन होता है। अब ऐसा नहीं है कि विसरित परावर्तन में जो परावर्तन के हमारे नियम है उनका पालन नहीं हो रहा है, उनका पालन हो रहा है, है ना। लेकिन क्या है कि उस वहां पर जो प्लेन है, पृष्ठ है, वो कैसा है? वो पहली चीज खुरदुरा है, दूसरा परावर्तित तो होगी किरणें लेकिन किस दिशा में जा रही है ये हमें नहीं समझ आएगा। दूसरी चीज अभिलंब तो उसी जगह पे एक ही तल में बनेगा। ठीक है, आगे देखो, प्रकाश का विसरण गत्ते जैसे विषय परावर्ती पृष्ठ पर अनियमितताओं के कारण होता है। अब अगर हम प्रकाश के परावर्तन की बात करें तो वो क्या है भाई, बहुत सारे ऐसे परावर्ती पृष्ठ होते हैं जो कैसे होते हैं, खुरदुरे से होते हैं, है ना। मान लीजिए कि कोई पहाड़ वाली जगह है तो पहाड़ों पे पहाड़ कैसे होते हैं, हमको तो वो ऐसे दिख रहे हैं लेकिन असल में वो क्या होती है, उसकी सतह कुछ खुरदुरी जैसी दिखाई देती है। ठीक है, तो ऐसी जो सतहें होंगी वहां पर क्या होगा, वहां पर हमको विसरित परावर्तन देखने को मिलेगा। अब इसी की अगर हम विपरीत बात करें तो इसके विपरीत जो दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ होते हैं उनसे होने वाले परावर्तन को हम क्या कहेंगे, उसको हम नियमित परावर्तन कहेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है, ये जो पृष्ठ है ये कैसा है, चिकना या फिर हम इसे समतल कह सकते हैं, है ना। तो ये पृष्ठ हमें चिकना दिख रहा है, समतल दिख रहा है। तो अगर ऐसे पृष्ठ पे प्रकाश की किरणें आपतित होंगी तो वो क्या होंगी, जब वो परावर्तित होंगी तो वो उसी प्रकार से समांतर रूप से ऐसे परावर्तित हो जाएंगी। ठीक है, तो चित्र में नियमित परावर्तन के द्वारा प्रतिबिंब बना बनता दिखाया गया है। तो इस तरह से नियमित परावर्तन क्या है और अनियमित परावर्तन क्या है, यानी कि विसरित परावर्तन क्या है, ये दोनों ही चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी कि किस प्रकार से होता है, कैसा पृष्ठ होता है। ठीक है, ओके। और परावर्तन के नियमों का पालन दोनों में ही होता है। आगे देखो, क्या हम सभी वस्तुओं को परावर्तित प्रकाश के कारण ही देखते हैं? ये हमारे पास एक प्रश्न आ रहा है कि जितनी भी चीजें हमको दिखाई दे रही हैं, क्या वो वस्तु, सभी वस्तुओं को परावर्तित जो प्रकाश की किरणें हैं उनकी वजह से हम देख पा रहे हैं? तो देखो, आपके चारों ओर की लगभग सभी वस्तुएं आपको परावर्तित प्रकाश के कारण दिखाई देती है। अब हमने अभी जब चैप्टर शुरू किया था तब भी हमने ये बात की थी कि जो चीज़ें होती हैं, जो वस्तुएं होती हैं, वो हमको कैसे दिखाई देती है? या तो वो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं, इस वजह से दिखती हैं, और या फिर उन पर जो पड़ने वाला प्रकाश है वो परावर्तित होकर के हमारी आंखों तक आता है, फिर हमको वो वस्तु दिखाई देती है। तो लगभग सभी चीज़ें जो होती हैं वो प्रकाश के परावर्तन की वजह से दिखती है। लगभग बोला मैंने, है ना, सभी को नहीं, लगभग सभी। क्यों? क्योंकि उदाहरण के लिए देखो, जो चंद्रमा है वो सूर्य से प्राप्त प्रकाश को परावर्तित करता है और हमको दिखाई देता है। लेकिन अगर हम वहीं सूर्य की बात करें तो सूर्य तो खुद ही प्रकाश उत्सर्जित करता है, तो सूर्य जो है वो परावर्तन वाली बात हम नहीं बोलेंगे यहाँ पे। इस प्रकार हम चंद्रमा को देखते हैं। जो पिंड दूसरी वस्तुओं के प्रकाश में चमकते हैं उन्हें प्रदीप्त पिंड कहते हैं। क्या आप कुछ ऐसे अन्य पिंडों के नाम बता सकते हैं? ठीक है, कुछ अन्य पिंड हैं जो स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, जैसे कि सूर्य हो गया, मोमबत्ती की ज्वाला हो गई, विद्युत लैंप हो गए। इनका प्रकाश हमारे नेत्रों पर पड़ता है। इस प्रकार हम इन पिंडों को देखते हैं। और जो पिंड स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? दीप्त पिंड कहते हैं। तो हमारे पास दीप्त अदीप्त पिंड भी है कि जो क्या करेंगे, अपना स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, जिनका खुद का प्रकाश होता है उनको हम क्या कहेंगे, उनको हम दीप्त पिंड कहेंगे, मतलब कि ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहेंगे। और वहीं अगर ऐसे पिंड हैं जो दूसरों के द्वारा दिए गए प्रकाश से क्या हो रहे हैं, प्रकाशमान हो रहे हैं, उनका स्वयं का कोई प्रकाश नहीं है, तो उनको हम प्रदीप्त या अदीप्त पिंड कहेंगे, यानी कि नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहेंगे। क्लियर है भाई? दीप्त पिंड और अदीप्त पिंड इन दोनों के बारे में भी पूछा जा सकता है, इनके उदाहरण भी आ सकते हैं। तो ये दोनों चीजें आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। क्लियर हो गई ना? क्लियर हो गई होगी। इन्हें हम सेवेंथ क्लास में भी पढ़ के आ चुके हैं, है ना। आगे देखो, जो परावर्तित प्रकाश है उसको हम पुनः परावर्तित कर सकते हैं क्या? तो देखो भाई, जब भी हम किसी केश प्रसाधक के यहाँ जाते हैं, मतलब जब बाल कटवाने जाया करते हैं, है ना, तो वो हमें एक दर्पण के सामने बिठाता है। अब जब हम जाते हैं तो आजकल सैलून पता नहीं ऐसे बन रहे हैं कि नहीं, लेकिन पहले क्या होता था कि जो सैलून हुआ करते थे जहाँ हम बाल कटवाने जाते थे, वहाँ पे सामने एक शीशा लगा होता था और एक पीछे शीशा लगा होता था, ठीक है।
बाल कट जाने के पश्चात वह हमें पीछे की ओर रखा दर्पण दिखाता है। और फिर वो क्या करता था, हमारे सामने जो शीशा लगा है उसमें तो हम अपने आप को देख ही लेते थे, लेकिन पीछे की चीज़ें दिखाने के लिए वो क्या करता था, या तो उसके पास एक छोटा शीशा होता था जिससे वो हमें ऐसे ऐसे कर करके पीछे के बालों को दिखाया करता था, या फिर एक पीछे शीशा लगा होता है उससे हम क्या करते हैं, अपने पीछे की चीज़ों को देखते हैं। जैसे कि इस चित्र में आप लोग देख रहे हो कि वो किस प्रकार से एक शीशे को पीछे यूज़ करके उसको आगे दिखा रहा है, है ना। इस दूसरे दर्पण की सहायता से हम सामने वाले दर्पण में ये देख सकते हैं कि हमारे बाल कैसे कटे हैं। परिदर्शी यानी कि जो पेरिस्कोप होता है उसमें दो समतल दर्पण उपयोग किए जाते हैं। अब ये जो चीज हम देख रहे हैं ये किसकी वजह से, कि जो परावर्त, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे प्रकाश आया, परावर्तित होके हमें दिखाई दिया। अब ये प्रकाश इस पे जा रहा है, वापस परावर्तित होकर के हमको चीजें दिखाई दे रही है। तो मतलब कि जो परावर्तित प्रकाश होता है उसको फिर से परावर्तन उसका किया जा सकता है। और इस सिद्धांत का प्रयोग पेरिस्कोप मतलब कि जो परिदर्शी होता है उसमें किया जाता है। ठीक है, आगे देखें इसके बारे में। तो देखो, दो दर्पणों से परावर्तन के द्वारा हम उन वस्तुओं को देखने योग्य बना पाते हैं जिन्हें हम सीधे नहीं देख पाते। अब क्या मुझे मेरे बैक वाली चीज़ें दिखाई देगी? नहीं दिखाई देगी। लेकिन अगर मेरे सामने एक समतल दर्पण रखा हुआ है और मेरे पीछे भी एक समतल दर्पण रखा है तो मुझे आगे वाली चीज़ें भी दिखाई देगी और साथ ही पीछे की भी चीज़ें मैं देख पाऊंगी, है ना। तो हमें ऐसे ये जो दो दर्पण होते हैं ना, इन दोनों का जब परावर्तन कराते हैं तो इससे हम ऐसी चीज़ों को देखने के योग्य बन जाते हैं जिससे जिनको हम सीधे देख ही नहीं पाते हैं। परिदर्शियों का उपयोग पनडुब्बियों, टैंकों तथा बंकरों में छिपे सैनिकों के द्वारा बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। अब परिदर्शी जो होता है, जो हम बात कर रहे हैं किसकी, पेरिस्कोप की। इस पेरिस्कोप का प्रयोग कौन करते हैं? इस पेरिस्कोप का प्रयोग जो सबमरीन पनडुब्बियां होती हैं, टैंक होते हैं, बंकर होते हैं, इनके अंदर जो सैनिक छुपे होते हैं वो बाहर का, अंदर नीचे का कोई भी दृश्य देखने के लिए वो पेरिस्कोप का प्रयोग करते हैं, क्योंकि वो जो दृश्य होता है वो किसके दर्पणों के द्वारा परावर्तित हो होके उनके आंखों तक पहुंच जाता है। ये कैसे काम करता है इसको आगे हम क्रियाकलाप में देखेंगे। अब देखो हम बात करते हैं बहु प्रतिबिंब की, जिसमें आता है पेरिस्कोप, कैलाइडोस्कोप, ये सारी चीजें आएंगी। तो देखो जो समतल दर्पण है वो किसी वस्तु का केवल एक ही प्रतिबिंब बनाता है, लेकिन प्रकाश के परावर्तन के वजह से क्या होता है, हमको कई सारी प्रतिबिंब दिखाई देते हैं। अब देखो हम यहाँ पर क्रियाकलाप पांच देखते हैं। क्या होता है यहाँ पे, दो समतल दर्पण लेना है हमें, उन्हें एक दूसरे से समकोण बनाते हुए इस प्रकार रखिए कि इनके किनारे आपस में मिले रहें। इन्हें जोड़ने के लिए आप किसी टेप का उपयोग कर सकते हैं। दर्पणों के बीच एक सिक्का रखिए। आपको इस सिक्के के कितने प्रतिबिंब दिखाई देते हैं? अब मान लो हमने दो दर्पण लिया और उसको कुछ ऐसे रखा और अब हमने क्या किया, एक सिक्का इनके बीच में रखा, तो हमें इसका प्रतिबिंब यहाँ भी दिखेगा, यहाँ भी दिखेगा, फिर इसमें इसका प्रतिबिंब दिख रहा है तो उसका भी प्रतिबिंब दिखेगा, फिर उसका भी प्रतिबिंब दिखेगा। तो कुछ इस प्रकार से हमें क्या होगा, बहुत सारे प्रतिबिंब दिखाई देंगे। ठीक है, अब हमको टेप का उपयोग करके दर्पणों को विभिन्न कोणों जैसे कि 45 डिग्री, 60 डिग्री, 120 डिग्री, 180 डिग्री आदि पर जोड़ना है। दर्पणों के बीच में कोई भी वस्तु जैसे कि मोमबत्ती रखनी है। प्रत्येक प्रकरण में वस्तु के बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या हमको नोट करनी है और अंत में दोनों दर्पणों को एक दूसरे के समांतर हमें खड़ा कर देना है और देखना है कि अब मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनते हैं। तो इस तरह से ये क्रियाकलाप आप घर पे आसानी से दो दर्पणों का यूज करके कर सकते हैं और घर पे दर्पण तो आसानी से मिल सकते हैं। तो इस क्रियाकलाप को आप कर करके देखिए। देखिए जो यहाँ 45 डिग्री, मान लो एक दर्पण ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, तो दूसरे वाले को थोड़ा सा झुका के रखना, ये हो जाएगा 45 डिग्री, थोड़ा सा और झुकेगा ये, ठीक है। फिर 60 डिग्री पे लाना, 60 डिग्री पे, फिर क्या बोल रहे हैं 120, तो 120 पे और 180 पे एकदम ऐसे सीधा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको बार बार रख करके किसी मोमबत्ती के दर्पणों को, के प्रतिबिंबों को देख सकते हैं। ठीक, आगे देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे समकोण पर जो रखा गया समतल दर्पण है, ये जो है ये 90 डिग्री में है और यहाँ पे जब हमने इनके बीच में एक सिक्का रखा तो देखो एक प्रतिबिंब यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, यहाँ पर दिखाई देगा। तो इस प्रकार से हमको क्या इसके अलग-अलग प्रतिबिंब दिखाई देंगे। वहीं अगर देखो एक दूसरे के समांतर रखे समतल दर्पणों में बना हुआ प्रतिबिंब, अब यहाँ पर, यहाँ पे एक इन दोनों को क्या किया, ऐसे खड़ा करके रख दिया है ना, ये समानांतर रखे हुए हैं और बीच में क्या रख दी, मोमबत्ती। अब इसका प्रतिबिंब इस पे बन रहा होगा, इसका प्रतिबिंब यहाँ बनेगा और इसका प्रतिबिंब जो इस पे बन रहा है वो इस पे भी बनेगा। तो ये क्या होगा, बार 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 एक दूसरे से टकराता जाएगा और इस पे हमें बहुत सारे प्रतिबिंब देखने को मिल जाएंगे, जिसे हम बहु प्रतिबिंब कहते हैं, है ना। आगे देखो, एक दूसरे से किसी कोण पर रखे दर्पणों के द्वारा अनेक प्रतिबिंबों के बनने की धारणा का उपयोग बहुमूर्तिदर्शी, जिसे हम क्या कहते हैं, कैलाइडोस्कोप कहते हैं, इसमें भांति-भांति के आकर्षक पैटर्न बनाने के लिए किया जाता है। अब जो कैलाइडोस्कोप होता है ना, उसके द्वारा कई सारे ऐसे पैटर्न बनाने के लिए क्या करते हैं, दो ये जो अभी हमने देखा, अभी ये क्रियाकलाप किया, इसमें हमने जाना कि जब हम दो समतल दर्पण को अलग-अलग कोणों में रखते हैं तो हमें कुछ अलग तरह से बहुप्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। साथ ही जब हम समांतर रखते हैं तो भी हमें बहुत सारे प्रतिबिंब देखने को मिलते हैं। तो इसी सिद्धांत पे काम करते हुए एक क्या बनाया गया, एक उपकरण, एक यंत्र बनाया गया, कैलाइडोस्कोप जिसे कहते हैं, बहुमूर्तिदर्शी, जिसके द्वारा क्या किया गया, उसमें कई सारे ऐसे समतल दर्पण लगे होते हैं और उन समतल दर्पण की मदद से कई सारे पैटर्न्स को बनाया जा सकता है। ठीक है, क्लियर है। अब देखो बहुमूर्तिदर्शी अगर हम कैलाइडोस्कोप की बात करें तो चलो यहाँ पे अब हम इस क्रियाकलाप के द्वारा कैलाइडोस्कोप को बनाना सीखते हैं। यह हमारी क्रियाकलाप नंबर छः है। तो देखो कैलाइडोस्कोप बहुमूर्तिदर्शी बनाने के लिए दर्पण की लगभग 15 सेंटीमीटर लंबी, 4 सेंटीमीटर चौड़ी तीन आयताकार पट्टियां लीजिए। हमको क्या करना है, ऐसे तीन ऐसी लंबी लंबी है ना और चौड़ी तीन आयताकार हमको पट्टियां ले लेनी है और उनको चित्र ए में दर्शाए अनुसार हमको एक प्रिज्म की आकृति में जोड़ लेना है। ठीक है, फिर हमें गत्ते या फिर मोटे चार्ट पेपर की बनी हुई एक बेलनाकार ट्यूब में दृढ़ता से इसको लगा देना है। अब ये हमने मान लो गत्ते की क्या ले ली है, एक बेलनाकार हमने एक ऐसा बना लिया है और उसके अंदर अब इसको हम क्या करेंगे, अंदर डाल देंगे। ठीक है, सुनिश्चित कीजिए कि ट्यूब दर्पण की पट्टियों से थोड़ी लंबी हो। ट्यूब के एक सिरे को गत्ते की एक ऐसी डिस्क से बंद कीजिए जिसमें भीतर का दृश्य देखने के लिए एक छिद्र बना हो। अब ये जो ट्यूब बनाई है ये थोड़ी सी लंबी होनी चाहिए प्रिज्म से, और साथ ही एक ऐसी डिस्क बनाओगे जिसमें बीच में छेद होगा, उसको इसके ऊपर चिपका के बंद कर दोगे। ठीक है, डिस्क को टिकाऊ बनाने के लिए इसके नीचे पारदर्शी प्लास्टिक की शीट चिपका दीजिए। अब आगे क्या करेंगे, ट्यूब के दूसरे सिरे पर समतल कांच की एक वृत्ताकार प्लेट दर्पणों को छूते हुए दृढ़तापूर्वक लगाइए। इस प्लेट पर छोटे-छोटे रंगीन कांच के कुछ टुकड़े, रंगीन चूड़ियों के टुकड़े रखिए। ट्यूब के इस सिरे को घिसे हुए कांच की प्लेट से बंद कीजिए। रंगीन टुकड़ों की हलचल के लिए पर्याप्त जगह रहने दीजिए। अब ठीक है, अब इन्होंने क्या बोला कि हमें भाई एक तरफ से क्या करना है, इधर से बंद, इधर से घिसा हुआ वो रखना है और यहाँ पे हम क्या रख देंगे, कुछ कांच चूड़ियों के टुकड़े रख देंगे, कलरफुल चूड़ियों के टुकड़े, और फिर इसको क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। ठीक है, अब देखो कैलाइडोस्कोप जो बहुमूर्तिदर्शी है, इसकी एक रोचक विशेषता ये है कि हम कभी भी एक पैटर्न को दोबारा नहीं देख पाएंगे। अब हम जो जो भी चीज़ें उसमें हमने रखी है उसके हमें कई तरह के क्या देखने को मिलेंगे, पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। या आप घर पे आसानी से बना सकते हैं, बिल्कुल बनाइएगा और आपके क्या प्रेक्षण आपको देखने को मिलते हैं उसे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा। अब इसका प्रयोग अगर हम देखें तो कैलाइडोस्कोप का प्रयोग कई अलग-अलग तरह के पैटर्न को बनाने में किया जाता है। दूसरी सबसे खास बात यह है कि इसमें हम जो भी पैटर्न एक बार बनाते हैं वो दोबारा हमको देखने को नहीं मिलता कि हम फिर से सोचें कि हमें उस तरह का पैटर्न देखने को मिल जाए। ठीक है, प्रायः दीवारों वाले कागजों तथा वस्त्रों के डिजाइन बनाने वाले तथा कलाकार कैलाइडोस्कोप का उपयोग नए नए पैटर्न की कल्पना करने के लिए करते हैं। तो बहुत सारे लोग, चाहे वो दीवार के वॉलपेपर्स की बात हो, चाहे कपड़ों के डिज़ाइंस की बात हो, और, और भी जो आर्टिस्ट लोग होते हैं, उनको जब डिफरेंट तरह के नए नए पैटर्न बनाने होते हैं तो वो कहीं ना कहीं कैलाइडोस्कोप की मदद भी लेते हैं। ठीक है, अपने खिलौनों को आकर्षक बनाने के लिए हम इस पर रंगीन कागज़ चिपका सकते हैं। अब अगर आपको क्या करना है, उसको कैलाइडोस्कोप को अच्छे से और बनाना है, सजाना है, तो उसके ऊपर आप एक अच्छा सा बढ़िया सा रंगीन कागज़ भी चिपका सकते हैं। ठीक है, और इसी के साथ यहाँ पर हमारे जो तीन टॉपिक थे इस चैप्टर के, जिनको हमने स्टार्टिंग में जिनके नाम देख लिए थे, तो ये तीनों चैप्टर यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं। हमने इन तीनों चैप्टर में छोटी-छोटी सी ही जानकारी ली, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, एक दूसरे से कनेक्टेड कनेक्टेड थी, जुड़ी हुई थी। ठीक है, और उम्मीद है कि यहाँ तक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। लेकिन कोई दिक्कत परेशानी होती है तो आप नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बता सकते हैं। अब हम अपने आने वाले अगले टॉपिक्स को अपनी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो आगे आने वाले सभी वीडियोस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। Magnet Brains इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि बात करें CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी भी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना होता, क्योंकि सभी टॉप कोर्सेज आपको उपलब्ध कराए जाते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।